हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी नेटफ्लिक्स पर the 8 show नाम का एक नया साउथ कोरियन शो hindi में देखकर कंप्लीट किया है। टोटल यहाँ पर आठ एपिसोड हैं, हर एक एपिसोड की लेंथ पैंतालीस पचास मिनट के आसपास है और हर एपिसोड के एंड में ही नौ मिनट के एंड क्रेडिट्स हैं। तो एंड क्रेडिट्स में यहाँ पर कुल मिलाकर सवा घंटा निकल जाता है। उसके बाद ये लिमिटेड series है, इस शो का सीज़न टू नहीं आना है। एंड let me tell दोस्तों, भाई शो को देखकर मुझे मज़ा आ गया। सीधा सीधा पहले आता हूँ कहानी पर, तो उतना ही बताऊंगा जितना नेटफ्लिक्स पर लिखा हुआ है सिनॉप्सिस में, उससे ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझे मैंने बहुत कुछ यहाँ पर एंजॉय किया है। एंड स्पॉइलर मैं कभी कभी छोटे छोटे दे देता हूँ, लेकिन तब जब मैं शो को ज़्यादा एंजॉय नहीं कर पाता हूँ। तो यहाँ पर नेटफ्लिक्स पर कुछ यूँ लिखा हुआ है, एक रहस्यमयी आठ मंजिला इमारत में फंसे आठ लोग एक लुभावने लेकिन ख़तरनाक शो में भाग लेते हैं। वो लोग वहाँ पर जितना समय गुजारते हैं उस वक्त से, उस हिसाब से उन्हें पैसा मिलेगा। तो आपने बहुत बार सुना होगा कि टाइम इज़ मनी. इस शो में आपको दिखाई पड़ेगा कि टाइम इज़ मनी ये कैसे मुमकिन है, कैसे पॉसिबल है, यहाँ पर क्या हो रहा है। एंड एक चीज़ इस शो में निश्चित है एंड वो या, वो ये है कि यहाँ पर कुछ भी निश्चित नहीं है। यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी पूरी बाजी पलट सकती है, चुटकियों में यहाँ पर सब कुछ ऊपर का नीचे हो सकता है। कभी भी अगर कोई ताकतवर इंसान पावर में है तो अचानक से कुछ यूं हो जाएगा कि जो कमज़ोर है वो पावर में आ जाता है, एंड उसके बाद जब कमज़ोर पावर में आएगा तो वो जो करेगा वो झेलना पड़ेगा ताकतवर को। तो यहाँ पर इस शो में दर्द है, तकलीफ़ है एंड टॉर्चर है, खून खराबा है काफ़ी सारा, एंड मारपीट भी, फाइटिंग भी यहाँ पर होती है। उसके बाद यहाँ पर शुरुआती दो तीन एपिसोड, मतलब फर्स्ट एपिसोड की शुरुआत यूँ होती है कि किरदार के आगे पीछे शो घूमता है। फर्स्ट एपिसोड में दस बारह मिनट तक शो यूँ चलता है, जो स्क्रीन एस्पेक्ट रेशियो था वो इतना सा था, मतलब इतना सा ऐसे लगता है कि जैसे किसी ने फ़ोन पर पोर्ट्रेट शूट किया है एंड इस शो के आगे उसको जोड़ दिया। लेकिन फिर जब ओपनिंग क्रेडिट्स आते हैं उसके बाद स्क्रीन वाइड हो जाती है। फिर वहाँ से धीरे धीरे चीज़ें चलती हैं, क्योंकि तीन एपिसोड चार एपिसोड तक कुछ भी बहुत खास नहीं होता। Still writing, screen play, direction इतना एंगेजिंग है कि वो आपको एंगेज कर लेगा, बांध लेगा, ठंडा सा फील होगा, लेकिन बोरियत जैसी मुझे कहीं पर भी फील नहीं हुई। एंड मैं धीरे धीरे इस शो को देखता हुआ चला गया एंड धीरे धीरे ये शो पिकअप करता है। चीज़ यहाँ पर शुरुआत में यूँ होती है कि जो रूल्स हैं, जो इस बिल्डिंग में जो नियम कानून है, जो कायदे कानून है, वो कहीं पर लिखे हुए नहीं हैं कि आपने एक जगह पढ़ लिया और आपको पता चलेगा कि ये करना है वो करना है, नहीं है। उनको धीरे धीरे चीज़ों को ऑब्जर्व करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा यहाँ पर क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है एंड किस तरीके से वो time is money and time बढ़ाना जो भी है जैसे भी है, तो वो धीरे धीरे वो लोग सीखते हैं, समझते हैं। एंड उसके बाद चौथे एपिसोड के एंड से चीज़ें अच्छी होना शुरू हो जाती हैं। उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें यहाँ पर थोड़ी खतरनाक टाइप की होना शुरू हो जाती हैं। एंड इस शो में इंटेंसिटी है, एक्साइटमेंट है एंड कुछ ऐसा है कि आपको मतलब इसको देखते हुए मज़ा आता रहेगा। एंड मैंने काफ़ी दिनों बाद एक कोरियन शो है जिसको इतना एंजॉय किया है, मुझे बहुत मज़ा आया इस शो को देखते हुए। एंड सेवेंथ एपिसोड के एंड में हमको पता चला यहाँ पर जो किरदार है उनको floor one, floor two, floor three, floor eight ऐसे करके एड्रेस किया जाता है, इस तरीके से उनको बोला जाता है। तो सेवेंथ एपिसोड के एंड में हमको पता चल रहा है कि जो फर्स्ट फ्लोर वाला जो बंदा है उसको वन बिलियन डॉलर क्यों चाहिए, मतलब वन बिलियन जो जो वहाँ की करेंसी है कोरिया की, क्यों चाहिए।
उसका रीज़न पता चलता है। फिर आठवें एपिसोड में मतलब ख़त्म होने से लगभग बीस पच्चीस मिनट पहले ऐसा लगता है कि ये शो शायद सीज़न टू के लिए अधूरा छोड़ा गया, लेकिन अचानक चीज़ें पलट जाती हैं। जैसा कि मैंने कहा, यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है। एंड फिर ख़त्म होते होते जो शुरुआती एंड क्रेडिट क्रेडिट्स आते हैं, उसके बाद एक पोस्ट क्रेडिट सीन भी यहाँ पर है। तो वहाँ पर जो अचानक से देखने को मिला, जो जो ड्राफ्ट था, जहाँ पर लिखा हुआ था ऊपर the 8 show, वो मैंने देखा तो मैं थोड़ा हिल गया, वो थोड़ा ट्विस्टी, थोड़ा सरप्राइजिंग मेरे लिए साबित हुआ। एंड यहाँ पर जो कुछ भी यहाँ पर हो रहा था वो कुछ कमाल का था। एंड भाई मतलब इस शो को मैंने पूरी तरह से एंजॉय किया। एंड सीधी सीधी बात ये है कि जो इतनी लंबी लेंथ है वो ज़रा भी फील नहीं होती। हालांकि एक बात और है, इस शो को शुरू करने से पहले क्योंकि मैंने पढ़ लिया था कि क्या है, किस तरीके से आठ मंजिला इमारत है, गेम शो है, पैसे जीतना एंड जान पर भी बात बन सकती है, तो मुझे पहले एक थॉट आया कि ये स्क्विड गेम के लेवल का होगा या नहीं होगा। मतलब वो चीज़ होती ना कि हमने कोरिया का ही स्क्विड गेम देखा जिसमें गेम शो था, लोग मर रहे थे, तो वो मैंने कुछ एक्सपेक्ट किया हुआ था कि यहाँ पर कुछ वैसा ही होगा, लोग मरेंगे, तो उसको लेकर एक डर, एक टेंशन, एक थ्रिल होना चाहिए कि कब कौन सा मर जाएगा, वो नहीं था। तो उसको लेकर मुझे एक जो इंटेंस थ्रिलर जो फील होता है कि कभी भी कभी भी अचानक से कुछ भी हो सकता है कि कोई मरने वाला हो, वो नहीं था इस पूरे शो में। यानी जो किरदार है उनको डेवलप किया गया, उनमें एक फील है, एक इमोशन है, लेकिन सरफेस लेवल तक डेवलप किया गया। मतलब कोई बहुत ज़्यादा वो लोग किसी भी किरदार की पर्सनल लाइफ में नहीं घुसे, थोड़ा बहुत बताया जाता है, दिखाया जाता है, लेकिन मुझे लगता है कि वो उतना ज़रूरी भी नहीं था। मुझे बस ये शो इस बिल्डिंग के अंदर जो कुछ भी हो रहा था वो देखना था। एंड यहाँ पर किस तरीके से जो ताकतवर लोग हैं वो कमज़ोरों पर अपनी हुकूमत या ताकत आजमाती हैं, जो कुछ भी यहाँ पर ले देकर होता है। तो बात यह है कि फर्स्ट एपिसोड में ही जैसे ही आप इस शो को शुरू करेंगे, मुझे यहाँ पर एक पोटेंशियल नज़र आ रहा था, इसलिए मैं इस शो में ईजिली इन्वेस्ट हो गया। हालांकि फर्स्ट एपिसोड में मतलब क्योंकि मुझे देखना था, REVIEW देना था, लेकिन मुझे एक दो चीज़ें ऐसी लगी कि मतलब छोड़ देने का मन करता फर्स्ट एपिसोड में, क्योंकि जो स्क्रीन एक्सपेक्ट रेशियो था या पचास मिनट देने के बाद भी कुछ भी बहुत खास नहीं हो पा रहा था, तो फर्स्ट एपिसोड में मुझे थोड़ा सा छोड़ने का मन किया, लेकिन क्योंकि पोटेंशियल है इस शो में। एंड थर्ड एपिसोड में जो डिस्कशन चल रही थी, थर्ड एपिसोड के आधे घंटे के अंत में जो जो सेकंड हाफ था थर्ड एपिसोड का एंड वाला, वहाँ पर जो ये और ये जो कहाँ पर रखे जाएंगे, वो कूड़ा कबाड़ा कहाँ रखा जाएगा, तो उसको लेकर जो बोटिंग वगैरह हो रही थी वो मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी। लेकिन फिर धीरे धीरे इस शो में मज़ा आना शुरू हो जाता है। तो बात ये है ले देकर कि जो स्क्रीन प्ले है, जो राइटिंग है, जो डायरेक्शन है, जो पोटेंशियल है, जो ट्रीटमेंट है, काफ़ी अच्छा है, इंटेंसिटी है, एक्साइटमेंट है, थोड़ा बहुत थ्रिल भी फील होता है छठे सातवें एपिसोड में, जहाँ पर टॉर्चर वाली चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं। तो ओवरऑल बात यह है कि शो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी मज़ा आता है इसको देखने में, एंड काफ़ी कुछ यहाँ पर ऐसा था कि मतलब मज़ा ही आ जाता है इसको देखने में। एंड फिर फाइनली ये शो ख़त्म हो जाता है। एंड ख़त्म होने के बाद भी मतलब वो जो ड्राफ्ट वाली चीज़ें हो सकता है कि वो चाहें कभी इसको आगे कंटिन्यू करना, लेकिन फिलहाल ये शो कंक्लूड हो गया है। मुझे बहुत मज़ा है, मैंने इसको पूरी तरह से इंजॉय किया है।
तो ये है सारी चीज़ें। एंड एक चीज़ और थी सेवेंथ एपिसोड में वो जो जोकर था जो करतब कर रहा था वहाँ पर जब वो उड़ी मारता है, जो छलांग मारता है, वहाँ पर थोड़ा वीएफएक्स जो था मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। एंड यहाँ पर कुछ एक दो जगह मैंने ऐसा फील किया, हो सकता है कि आप लोगों का टेक अलग हो, एक दो शॉट्स थे जहाँ पर जो बैकग्राउंड स्कोर है वो ऐसे फील होता है कि जैसे जो सीन है वो गंभीर गंभीरता है वहाँ पर सीन में, लेकिन जो म्यूजिक है वो थोड़ा फनी टाइप का है या थोड़ा अलग किस्म का है, जो मुझे सीन के मुताबिक उतना ज़्यादा सिचुएशनल या मैं यूँ कहूँ कि उतना ज़्यादा इमोशनल हो सकता था उतना मुझे नहीं लगा। तो ये है। बाकी या दस में से अगर आप लोग पूछें तो फोर स्टार्स बाकी या इस इशू में एक दो किसिंग सीन्स हैं, बाकी ना न्यूडिटी है, बाकी एंड सेक्स वाली बातें होती हैं, तैयारी भी होती है करने की, लेकिन दिखाया नहीं, दिखाया नहीं जाता। सिक्सटीन प्लस की कैटेगरी में इस शो को रखा गया है। बाकी जैसा कि मैंने कहा यहाँ पर दर्द, तकलीफ, टॉर्चर, खून खराबा, वॉयलेंस अच्छा खासा है, तो उसका थोड़ा ख्याल रखें। बाकी चाहें तो आप लोग फैमिली के साथ अपनी देख सकते हैं। एंड मुझे इसको देखने में बहुत मज़ा आया, मैंने इसको पूरी तरह से एंजॉय किया एंड ख़त्म होते होते एक मज़ा देकर जाता है, आपको लगेगा कि आपने कुछ अच्छा देखा। पिछली बार ये थॉट्स मेरे रिप्ली को लेकर थी, मैंने किसी इंटरनेशनल शो को इतना ज़्यादा एंजॉय किया हो। तो ये फोर स्टार्स आउट ऑफ फाइव इस शो के लिए दस में से अगर आप लोग पूछें तो एट स्टार्स डिजर्विंग है, वर्थ वॉच है। मुझे लगता है कि इसको वक्त देना चाहिए, आपको मज़ा आएगा। एंड बड़ी बात यह है कि ख़त्म हो जाता है सीजन वन में ही ये शो, आपने देखा है। लिख के बताना, बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को वीडियो। एंड हाँ, जैसा कि मैंने कहा शुरुआत में थोड़ा वक्त लेता है, पिकअप करने में थोड़ा टाइम लेता है शो, फिर धीरे धीरे आप पर खुमार चढ़ेगा इस शो का, आपको मज़ा आता रहेगा। एंड जो अंत के चार एपिसोड थे वो तो मतलब यूँ फील होता है कि चुटकियों में वो चार एपिसोड निकल जाते हैं। तो ये देख रहे हैं, लिख के बताना, बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को वीडियो। And this is NiteshAnand signing off, thank you.